आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप शेयर करने जा रही हूँ जो आपके किचन के कामों में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो tips है वो मेरा है किचन की टावल को लेकर के। अक्सर हम यूज़ करते हैं किचन में टावल बर्तन को पकड़ने के लिए या फिर हाथों को पोंछने के लिए यूज़ करते हैं और इस्तेमाल करके ऐसे ही कहीं रख देते हैं। तो इसे क्या करना है, मैंने एक रबड़ लिया है, रबड़ जैसे हम बालों में लगाते हैं ना, वही रबड़ मैंने ली है। तो इसका एक कॉर्नर आपको पकड़ लेना है, एक कोना आपको पकड़ लेना है टावल का और इसमें इस तरह से आपको फंसा देना है। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ना, तो इसमें आपको लगा देना है। अब यहाँ पर करना क्या है कि आप कोई भी सेफ्टी पिन ले लीजिए छोटी सी। तो यहाँ पे मैंने एक सेफ्टी पिन ले ली है। अब इसको इस तरह से हम इसमें डाल लेंगे और इसको देखिए पूरा अच्छे से बन गया है। तो आपको इसको क्या करना है, हैंग करना है। अब आप कहेंगे कि इसमें कोई बैंगल भी लग सकती है, तो अक्सर होता है ना जो हुक होते हैं वो बहुत पास पास लगे होते हैं, उसमें बैंगल भी नहीं जाती है। तो इस तरह से आप टावल में इसको हैंग कर सकते हैं। टावल को रबड़ में लगा के स्पेस भी कम लगता है और बहुत ही आसानी से ये हैंग हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने ली है एक कटोरी, उसमें डाला है एक चम्मच नमक और इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो मैंने आधा नींबू का रस इसमें डाल दिया है। अब इसको अच्छे से हमें चम्मच से मिला लेना है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको अच्छे से घोल लिया है। थोड़ा सा मिलाएंगे, नमक है ये घुल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का ये पेस्ट बन के तैयार हो गया। अब इसे करना क्या है कि आपके पास कोई भी लकड़ी का सामान है ना, बर्तन हो गया या फिर चॉपिंग बोर्ड हो गया या फिर कोई भी सामान हो लकड़ी का, आप इस तरह से अगर साफ़ करेंगे ना तो इतना आसानी से साफ़ हो जाएगा और कितने भी दाग धब्बे लगे हुए ना, ये बहुत अच्छे से क्लीन कर देता है। और नींबू की वजह से जो है ना इसमें लकड़ी में एक चमक भी आ जाती है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं इसको अच्छे से लगा लेती हूँ। मैंने चॉपिंग बोर्ड को हल्का सा गीला किया था। तो यहाँ पे ब्रश से लगाने के बाद ना आप चाहें तो इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ सकते हैं या फिर कोई भी स्क्रबर ले लीजिए, इस तरह से हल्के हल्के इसको रब करिए। जैसे रब करते जाएंगे ना वो बहुत ही आसानी से ये साफ़ होता जाएगा। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मैंने नमक और नींबू का इसमें सिर्फ इस्तेमाल किया और कुछ भी नहीं इसमें डाला है। और इसको थोड़ी देर छोड़ने के बाद जब आप इसको धुल लेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से एक चमक सी आ जाती है। आप देखिए मैंने इसको धुल के साफ़ कर लिया है, बहुत अच्छे से ये साफ़ हो गया है। तो इस तरह से आप कोई भी लकड़ी का बर्तन हो गया, कुछ भी हो गया, आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा ये काम की आने वाली tips है। तो आई होप कि ये भी tips आपको पसंद आई होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए अगली वीडियो देखते हैं, अगली tips देखते हैं क्या है। अक्सर क्या होता है ना कि जो मसाले का बॉक्स होता है वो इस तरह की जो स्टील का बॉक्स होता है ना उसमें चमक जो होती है वो ख़त्म हो जाती है। जब हम कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं, इसमें मसाले वगैरह रखते हैं तो मसाले गिरते भी रहते हैं और उसमें दाग धब्बे भी लग जाते हैं हल्दी के, मिर्च के। तो यहाँ पे जो स्टील का जो बर्तन होता है ना, आप कुछ भी हो स्टील का कोई भी बर्तन हो, उसमें चमक कैसे वापस लाएँ, उसकी चमक ऐसे ही बनी रहे, वो जैसे नया लाते हैं ना वैसे ही रहेगा। तो यहाँ पे मैं एक आपको एक छोटी सी tips दूंगी जिससे कि आपका जो स्टील का कोई भी बर्तन है वो अच्छे से साफ़ भी हो जाएगा, कोई दाग धब्बे भी नहीं रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इस पर विम जेल डाल दिया है।
इसको अच्छे से घोल लेंगे, यानी कि इसमें एक चम्मच मैंने विम जेल डाल दिया और उसके बाद इसमें डालेंगे नींबू का रस। नींबू से जो होता है ना, स्टील का बर्तन बहुत अच्छे से चमक जाता है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको जो स्क्रबर यूज़ करना है ना, वो बहुत ही नरम वाला यूज़ करना है, सॉफ्ट वाला यूज़ करना है। तो इससे जब करेंगे ना, आप एक बार में ही देखेंगे इसमें स्टील के बर्तनों में इतनी अच्छी चमक आ जाती है ना, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। कोई भी स्टील का बर्तन हो गया, कुकर हो गया, कुछ भी हो गया, आप उसमें जो स्क्रबर मोटा वाला होता है ना, जाली वाला, वो ना यूज़ करें। इस तरह से यूज़ करेंगे ना तो आपके जो बर्तन है उसमें चमक वैसी की वैसी ही बनी रहेगी, बिल्कुल नया जैसा लगेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको इस तरह से अच्छे से साफ़ कर लिया और ये जो पानी बचा हुआ ना, इससे आप और भी बर्तन साफ़ कर सकते हैं, इसे फेंकिएगा बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसे धुल के साफ़ कर लिया, कोई भी दाग धब्बे नहीं है और ये बिल्कुल नए जैसा हो गया है। तो यहाँ पे आप इसको धूप दिखा के आप इसमें मसाले रख सकते हैं। और ये जो मसाले के जिसमें मैं से मैंने मसाला रखा हुआ था ना डब्बे में, इसको भी आप इसी तरह के, इसी तरीके से साफ़ कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से सेट कर लिया है। तो चलिए अगला tips देखते हैं। अगला tips ये है कि जैसे कि हरी मिर्च हो गई ना, हम बहुत ज़्यादा ले आते हैं तो इसको इस तरह से जब तोड़ के हम रखते हैं ना तो तोड़ तो लेते हैं, उसके बाद क्या होता है ना कि हमारे हाथों में बहुत ज़्यादा जलन सी होने लगती है मिर्ची को तोड़ते वक्त। तो ऐसा क्या करें कि मिर्ची भी टूट जाए और हाथों में जलन भी ना हो। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से जब मिर्ची हम तोड़ लेते हैं ना तो इसको आप तोड़ तो सकते हैं, उसके बाद क्या करना है, जलन ना हो इसके लिए आपको लेना है थोड़ा सा दूध, यानी तीन से चार चम्मच इसमें दूध ले लेना है और इसमें डालना है आपको एक चम्मच शुगर और इसको अच्छे से घुलने तक आपको मिला लेना है। और जो आपके हाथों में जलन हो रही है ना, इसको आप इसमें थोड़ी देर के लिए इसमें भिगा के रखिए या फिर आपको इस तरह से हाथों में रब करते रहिए थोड़ी देर। आप देखेंगे हाथों की जलन भी ख़त्म हो जाएगी और कहीं भी आप अगर टच करेंगे ना तो मिर्ची लगेगी भी नहीं। तो ये बहुत ही ज़्यादा कमाल की tips है और ये आपके काम बहुत आएगी। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, अगर आपके हाथों में जलन हो रही है ना तो वो ख़त्म हो जाएगी। तो I hope कि वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर करिए।